तो दोस्तों कैसे आप सभी लोग तो I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे मस तोंगे और काफी लोगों का सवाल यह है कि आउटो रिक्षा कितने में आता है आउटो रिक्षा कैसे लिया जाता है और ये उनका ही सवाल है जो लोग हर एक काम को छोटा बड़ा सुचते ऐसा म सबसे पहले तो आटो रिष्षा के बारे में आप लोगों से जानकारी ले लो कितने में आता है मैंने भी स्वी से जानकारी करते करते ना लेले की शुस्ते शुस्ते आखिमे ले लिया। तो विस्तार से में आपको कताता हूँ कि आव्टो रिक्षा कित्ने में आता है। देखेए। मैं ध्या ओनर हूँ, मेरे पास कोई परमिट वेगरा नहीं था, तो पर्मिट बनाने का मैंने 10,000 रुप्या दिया है कोई 10,000 देता है कोई 5,000 में बना देता है तो मुंबई में अगर आप नहीं पर यह होंगे अगर पर्मिट आपको बनाना होगा तो 5,000 रुप्या में पर्मिट बनता है लेकि मैंने 10,000 दिया है क्योंकि सुरू सुरू का जो एक्स्पिरियंस होता है वो काफी हाड होता है उसमें खोड़ा धोखा दड़ी हो जाता है खोड़ा प्रावलोंस आ जाते हैं मतलब ना जानो तो लोग थोड़ा इधर गर करके अपना पैसा एक्स्ट्रा ले लेते हैं तो जब मैंने पर्मित बनवा लिया ना तो मालूप चार लाक मिन्hmen गारी मुझे पड़ी ए जिसका मैं इक एक कटिया पता है अग bekannt दू नाक चा जार रुपेट आती है डो लाक चुतिस जार रुपे गारी आती है जिस में इस में इनसवर्टेंच बोला रेता है एक्स भरना रेता है टोटे बोटेव,्रहर्च टेन है आसे बहुत सारे expenses रहते हैं जो जोड़ करके आपको एजेंट लोग बताएंगे जैसे मुशे बताया गया है 2,70,000 मतलब टोटल गाड़ी लाने के लिए 2,70,000 जो है उन्होंने बताया उसके बाद 30,000 रुपया डाउन पेमेंट यानि कि गाड़ी टोटल मेरी कितने को ही 3,00, 2,70,000 का मेरा लोन है और 30,000 रुपय मैंने डाउन पेमेंट किया हुआ है तो यानि 3,00,000 की गाड़ी होती है ठीक है 3,00,000 की गाड़ी मुझे मिली है उसके बाद मैंने बजाज महिंद्रा फाइनेंसियल से इसको लोन कराया हुआ है जिसका लोन 2,70,000 है और जिसकी EMI मुझ है कि 11,000 का EMI रखो शार्ड में रखो तो 11,000 का EMI तीन साल के लिए मैंने बनवाया हुआ तो शाड़ी 7,000 या 8,000 ऐसा EMI आता तो मैंने इसको 11,000 बढ़ा करके 3 साल के लिए किया है नॉर्मल अगर आप EMI चाहते हो तो शाड़ी 7,000 आएगा लेकिल 5 साल के लिए आता है मेरा जो है 80,000 रुप्य एक्स्ट्रा जा रहा है तो 80,000 एक्स्ट्रा वो गया उनलाग की गाड़ी प्लस बाकि जो 20,000 लागा होगा इधर दुरकर की गाड़ी पूरे डेकोरेशन बनाने में कुल मिला की 4,000 हो रहा है तो गाईज गाड़ी आउटो रिख्षा जो होता है व अपना प्राइस बाता है तो इससे आप जान लिजिए कि मैंने कितने मिलिया है उसके इसाथ साथ कहीं को यह लेना चाहते हो तो इस तरह का प्लकमेशन करें लीजिए बाकि आप कमेंट में भी पूछ सकते हो कि आउटो रिख्षा क्यों लेना है ठीक है नेक्ट वीडियो म आपको बताओ कि मैंने रिख्षा क्यों ले लिया मुझे तो रिख्षा लेना नहीं था मैं चौप करके साथ सक पार्ट टाइम चलाता तो इसके लिए आपको वेट करना पड़े हैं मैं लेक्षी बीडियों बताओं तब तक एक तमेंट चीज़ें अ झाल